अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel math notes में आपको class ninth, tenth, first year और सेकंड ईयर की तमाम एक्सरसाइज के सोल्यूशन बताए जाएंगे। इसके अलावा ऐसे लो बेस क्वेश्चन और उनके भी सोल्यूशन बताए जाएंगे। मज़ीद मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करें। आज की वीडियो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए है, जहाँ पे हम Exercise2.1 का Question7 सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ पे हमने ट्रू फॉल्स बताने हैं, ठीक है, कि which of the following sentences are true and which of them are false. ठीक है, तो यहाँ पे मैं कुछ पार्ट्स मैंने पहले ही लिख लिए हैं, तो अब हम देखेंगे इसमें कि कौन-कौन से ट्रू हैं और कौन-कौन से फॉल्स हैं। ठीक है, तो पहला हमारे पास क्या है, सेट हमारे पास है 1, 2 और इक्वल टू 2 1। ठीक है, एक हमारे पास होता है इक्वल सेट और एक हमारे होता है इक्विवेलेंट सेट। इक्वल सेट में, अ, जो हमारे पास सेट के मेंबर्स होते हैं और जो सेट का ऑर्डर होता है वो दोनों सेम होते हैं। जैसे 1 2 है, 2 1 लिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो इसलिए ये हमारे पास क्या होगा, एग्जैक्टली इक्वल सेट है, तो इसका मतलब ये हमारे पास ट्रू है। ठीक है, तो, अ, एम्प्टी सेट या phi is the subset of जो हमें सेट दिया गया है, क्या ये इसका है, तो सबसेट जो होता है, फा-, जो फाई या एम्प्टी सेट होता है, ये हर सेट का सबसेट होता है। ठीक है, तो इसलिए ये भी हमारे पास ट्रू है। थर्ड में देखें तो ये इसका, ये हमारे पास सिंगलटन सेट है, तो ये इसका सबसेट तो ना हुआ ना। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या होगा, ये फॉल्स होगा। ये भी हमारे पास सिंगलटन सेट है, तो ये इसका मेंबर तो है ना, ए ये, ये पूरा का पूरा ये एक मेंबर है इस पूरे सेट का, तो ये हमारे पास क्या है, ट्रू है। ठीक है, तो ए हमारे पास क्या है, ये सबसेट है इसका, क्योंकि ये तो सब सिंगलटन सेट है, सिंगलटन सेट का ये, अ, मेंबर तो नहीं है, मेंबर तो ये वाला है, ये हम ऑलरेडी बता चुके हैं, ये हमारे पास फॉल्स होगा। ठीक है, और ये हमारे पास क्या है, अ, एम्प्टी सेट सबसेट, सबसेट तो नहीं हो, अ, sorry, uh, empty set belongs to, uh, this set, तो ये हमारे पास बता चुके हैं कि हमारे पास, अ, जो मेंबर है वो ये है, तो इसमें तो एम्प्टी सेट कहीं आता ही नहीं है, तो इसलिए ये भी हमारे पास क्या होगा, फॉल्स होगा। ठीक है, तो इतनी बात आपको समझ आ गई होगी। ठीक है, तो हमारे Question7 में सिर्फ और सिर्फ ट्रू फॉल्स आपने बताने हैं। अब Question8 में हमने what is the number of element of the power set of each of the following set, हमें कुछ सेट दिए जाएंगे और हमने सिर्फ और सिर्फ उनके नंबर ऑफ पावर सेट बताने हैं। ठीक है, अ, पावर सेट जो फाइंड करने का फॉर्मूला होता है वो होता है 2 पावर एन, और एन जो होते हैं, अ, where n is the member of set. ठीक है, तो फर्स्ट जो हमारे पास है वो है एम्प्टी सेट। अगर एम्प्टी सेट की हम फाइंड करें तो हमारे पास 2 पावर एन, तो इसमें कोई एलिमेंट नहीं है तो 2 पावर 0, 2 पावर 0 इक्वल टू 1, तो इसका जो हमारे पास पावर सेट बनेगा वो ये खुद ही बनेगा। ठीक है, तो सेकंड देख लेते हैं। सेकंड हमारे पास क्या है, 0 एंड 1।
अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, पावर सेट हमने अगर बनाना है टू पावर एन, तो एलिमेंट हमारे पास कितने हैं या मेंबर कितने हैं, टू, टू का स्क्वायर हमारे पास फोर होता है। तो इसका मतलब इसके जो पावर सेट बनेंगे वो फोर बनेंगे। अभी हमें पावर सेट बनाने के लिए नहीं कहा तो इसलिए हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे। अभी हम सिर्फ इसके बताएंगे कि कितने पावर सेट बन सकते हैं। अब अगले में देखें तो ये हमारे पास क्या है, one two three four five six seven. अब देखा जाए तो सेवन एलिमेंट है, टू पावर सेवन आएगी हमारे पास। तो टू पावर सेवन हमारे पास होती है वन ट्वेंटी एट। इसका मतलब जो हमारे पास पावर सेट बनेंगे वो one twenty eight power set बनेंगे। ठीक है, इसी तरह अब ये हमारे पास आ गया zero one two three four five six seven. अब देखा जाए टोटल मेरे पास एट मेंबर्स हैं, टू पावर एट आ जाएगा। तो टू पावर एट हमारे पास क्या होगा, टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब इसके जो पावर सेट बनेंगे वो टू फिफ्टी, इसमें ज़ीरो को आप एक्सक्लूड नहीं कर सकते, zero is the member of the set. ठीक है, तो अगला सेट हमारे पास क्या है, ए बी सी। अब देखा जाए एक एलिमेंट तो ये है और ये पूरा का पूरा, अब हम इसमें इसको थ्री नहीं लिख सकते, हम इसको टू ही लिखेंगे। ठीक है, क्योंकि हमने कहा था कि जो सेट के अंदर सेट आ जाता है वो पूरा का पूरा उसका मेंबर बन जाता है, तो हम इसको टू ही लिखेंगे जो कि फोर होगा। ठीक है, और अब इसमें देखा जाए ए बी बी सी और डी ई। अब देखा जाए मेरे पास तो तीन मेंबर हैं। ठीक है, तो क्या होगा कि मैं टू की पावर थ्री लिखूँगी। ठीक है, तो ये मेरे पास एट आ जाएगा। तो ये क्योंकि ये मेरे पास क्या है, ये पूरा का पूरा मेंबर है। ठीक है, तो इसलिए मैं इस तरह से इसको सॉल्व करूँगी कि ये मेरे पास ये मेंबर आ रहे हैं, तो ज़ाहिर बात है ये तीन मेंबर है तो मैं टू की पावर थ्री लिखूँगी जो कि एट की इक्वल होगा। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गई होगी। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।